Hello everyone and welcome to class number 31 of Autodesk Maya 2020। So guys, previous class में हम लोगों ने हेड unwrap किया था हमारे एक्स का। आज की क्लास में हम लोग हमारे एक्स के हैंडल को unwrap करेंगे और कुछ चैलेंजेस आएंगे उसे हम लोगों को रिजॉल्व करना है, because थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स शेप होता है, तो इसे unwrap करना, स्ट्रेटन करना इतना ईजी नहीं होता, तो कुछ डिफ़िकल्टीज आ सकती हैं और क्या क्या होती है और कैसे उसे टैकल किया जाता है आज की वीडियोस में आप लोगों को मैं बताऊंगा, और कैसे ईजिली आप एक कॉम्प्लेक्स शेप को unwrap कर सकते हैं। Alright, so hello everyone, welcome to GFX Gyan. मैं हूं आपका इंस्ट्रक्टर रोशन। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। सो गाइस, प्रीवियस क्लास में हम लोगों ने इसे पूरी तरह से ओपन कर लिया था और ये हमारा यूवी था अनरैप्ड, एंड चेकर के हेल्प से हम लोग जैसे कि देख सकते हैं ये प्रॉपरली हो चुका है। ठीक है, आ, अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे unwrap करेंगे अपने बाकी के पोर्शंस को। तो इस पोर्शन को हम लोगों को हैंडल के इस पोर्शन को unwrap करना है and as you can see इसका जो यूवी है हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं किस तरह से यहाँ पे इसका यूवी पूरी तरह से मेस्ड अप है। तो इसे हम लोगों को पूरी तरह से अच्छे तरीके से ओपन कर लेना है एंड unwrap करके रख लेना है। Now this is a cube, basically ये क्यूब था जिसे मैंने यहाँ पे इस तरह से मॉडिफाई किया था। मॉडलिंग करते वक्त मैंने आप लोगों को दिखाया था कि कैसे इसे बनाया जाता है। So to unwrap this thing, first thing is that कि यहाँ पे आप चाहिए तो इसे ऑटोमेटिक मैपिंग का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है, या फिर आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे एक सिलेंड्रिकल मैप का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, अब मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा सिलेंड्रिकल मैप को। रीज़न इज़ that कि यहाँ पे हम लोगों ने बहुत बारीक बारीक डिटेल्स ऐड किए because we have added lot of small and close edges. तो अब देखिए क्या होता है अगर मैं यहाँ पे ऑटोमेटिक मैपिंग को यूज़ करता हूँ तो। सो यहाँ पे ऑटोमेटिक मैपिंग अप्लाई कर देते हैं। नाउ जैसे मैंने ऑटोमेटिक मैपिंग अप्लाई किया, यू कैन सी यहाँ पे ये पूरी तरह से हमारा जो पीसेज है ये unwrap हो चुका है। ठीक है, now this looks good enough, अच्छा है, पूरी तरह से ओपन तो हो चुका है, but still if you see यहाँ पे इसने बहुत छोटे छोटे पोर्शंस में इसे डिवाइड कर दिया, मतलब कि जितने भी हमारे पार्ट्स हैं यहाँ पे ये बहुत स्मॉल पार्ट्स में इस तरह से डिवाइड होकर हम लोगों को यहाँ पे मिल जा रहे हैं। सेकेंडली आप देखेंगे तो यहाँ पे हम लोगों को बहुत सारे ऐसे टुकड़े हो जाएंगे शेप्स के, एंड यू कैन सी यहाँ पे ये स्मॉल पीसेस में इस तरह से यहाँ वहाँ सारे शेप्स चले जाएंगे। तो अब इशू क्या होता है कि आपको इन सब चीज़ों को फिक्स करना पड़ेगा। अब इतनी बड़ी चीज़ नहीं है, आप इसे इजीली कर सकते हैं, ज़्यादा इसमें प्रॉब्लम नहीं आती है। आप इजीली उसे कट करके यहाँ पे पेस्ट कर सकते हैं, यानी कि कट करके आप यहाँ पे उसे अटैच कर सकते हैं। ठीक है, तो सिंपली आपको कट टूल लेना है and then you can start placing it. So overall आपका यहाँ पे ये ऑटोमेटिक मैपिंग से unwrap हो जाएगा। लेकिन अब यहाँ पे क्या है, हम लोगों को इसके ऊपर अगर टेक्सचर ऐड करना है तो यू कैन सी कि टेक्सचर के लिए यहाँ पे ऑलरेडी एक गैप आ जाएगा। अगर ये सिंपल एक मेटल मटेरियल होता या फिर कोई और तरह का अगर कोई सिंपल सा मटेरियल जैसा प्रेजेंट करना होता तो यहाँ पे हमारा टेक्सचर क्या होता कि सीमलेसली ट्रैवल करना स्टार्ट कर देता। बट सिंस यहाँ पे ये कट हो चुका है तो यहाँ पे ये हम लोगों को सीम मिल जाएगा। And if you look at our checker, ये आप देख सकते हैं कि क्या इश्यूज हम लोगों को फेस करनी पड़ सकती है। यू कैन सी, ये आप देख सकते हैं। ऑलराइट, यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है। तो अब हम लोगों को क्या करना है, हम लोगों को इसे सिंगल एक शेप में इसे ट्रैवल करवाना है और इसे ओपन करके रख लेना है। सो एज आई सेड, आप यहाँ पे ऑटोमेटिक का इस्तेमाल तो कर ही सकते हैं। अब जैसे मैंने बताया था कि मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा सिलेंड्रिकल मैपिंग को। So let's go to UV and let's apply a cylindrical map and let's see कि क्या हम लोगों को रिजल्ट यहाँ पे मिलता है। So just apply it and you can see ये कुछ ऐसा हम लोगों को शेप मिल जाएगा लाइक दिस। हम लोग इसे बड़ा करके देखें तो आप जैसे इसे सिलेक्ट करेंगे you can see this is how my UVs look like, ठीक है। तो ये हमारी यूवीज है। सो ओवरऑल अगर हम लोग अपना टेक्सचर भी देखें तो ये सब कंटिन्यूसली एक सीम में जा रहा है, एक ही टाइप में ये ट्रेवल हो रहा है। ओके, कहीं कहीं पे स्ट्रेचिंग्स आ रही हैं तो वो अब हम लोगों को क्या करना है, धीरे धीरे करके फिक्स कर लेना है। And I want to separate out all this pieces also. यहाँ पे इसे टॉप और बॉटम इन सब चीज़ों को मुझे सेपरेट भी कर लेना है। So just simply select this edges, यहाँ पे मैं सिलेक्ट कर लूँगा डबल क्लिक करके, एंड इस जगह आके inside cut I just cut them, and यहाँ बॉटम में भी मैं आके डबल क्लिक करूँगा और कट कर लूँगा। Right click, double click this entire UV, आप देखेंगे तो ये हमारा सेपरेट हो गया। अब क्विकली हम लोग इस पर एक अनफोल्ड अप्लाई करके देखते हैं कि ये किस तरह से अनफोल्ड होता है। So if I just click on unfold and unfold, अब आप देखेंगे तो ये ऐसा हम लोगों को अनफोल्ड होके ज्योमेट्री मिल जाएगा। ना ओवरऑल इट लुक्स गुड, ज़्यादा कुछ तकलीफ तो नहीं है। सिर्फ क्या है यहाँ पे जो हम लोग देख सकते हैं कि टेक्सचर जो हमारा ऐसा क्रॉस जा रहा है, it is not straight because हमारा जो यूवी है वो भी इस तरह से रोटेटेड है, ठीक है। तो let me just undo and जैसा कि हम लोग देख सकते हैं कि हमारे जो यूवीज है इस तरह से जब हम लोग ने सिलेंड्रिकल लिया तो ये सब फ्लैट आ रहा है, ठीक है। सिर्फ हम लोगों को क्या करना है, इसको ऐसा एडजस्ट करना है, स्केल करना है सो that हमारा जो यूवीज है ये प्रॉपर स्क्वायर हो जाए। And now you can see ये हमारे सारे यूवीज जो है ये स्क्वायर होके हम लोगों को ऐसे मिल जा रहे हैं, ठीक है। So at a point, at this point we can say that ये हमारी अनरैपिंग कुछ हद तक ठीक ठाक हो चुकी है, ठीक है। But still we have this inside portions. यहाँ पे आप देख सकते हैं ये फाई कैसा स्ट्रेच हुआ है, ये कैसा स्ट्रेच हुआ है, जो मैंने लास्ट टाइम भी आप लोगों को बताया था कि you will get this issues, जो हम लोगों ने हैंडल के टॉप हेड के टाइम पे जो हम लोगों ने हेड के टॉप को पोर्शन को हम लोगों ने unwrap किया था तो उसे हम लोगों ने ओपन करके रखा था। तो सिमिलरली आप इसे भी क्या कर सकते हैं, ओपन करके रख सकते हैं, बिकॉज इसे हम लोग को वैसे भी सेपरेट करना पड़ेगा क्योंकि इसके अंदर हमारा जो डिज़ाइन पैटर्न है वो आने वाला है, जो थोड़ा सा डार्कर है as compare to the outer portion. तो आउटर हमारा कैसा है, कंप्लीट uh, मेटल का है, और यहाँ पे इनसाइड हम लोगों को थोड़ा सा रस्टेड है और थोड़ा सा वो डिज़ाइन और शेप है जो हम लोगों को यहाँ पे प्लेस करना है। तो यहाँ पे वैसे भी इसका कलर अलग होने वाला है, तो हम लोग इसे सेपरेट करके रख सकते हैं। तो सेपरेट करने के लिए आप सिंपली क्या कर सकते हैं, यहाँ पे इस एच को डबल क्लिक करें, इस एच को डबल क्लिक करें, यहाँ पे भी आ जाए, इसे भी सिलेक्ट करें, डबल क्लिक करें एंड इसे भी आप लोग डबल क्लिक कर लें and then simply say cut. Okay, now you can double click this thing and आप इसे डिटैच कर लें। Now you can select all this shape and you can say unfold and you can say straighten UVs, इसे आप स्ट्रेटन कर सकते हैं। तो ये आप देखेंगे तो ये ओपन हो चुके हैं और स्ट्रेटन हो चुके हैं। अभी कहीं कहीं पे प्रॉब्लम आ रहा है, रीज़न इज दैट कि we have to add a cut also. जैस, जैसे कि हम लोगों ने लास्ट टाइम देखा था डिब्बे जैसा इसे बनाना होता है तो इसे कट देना पड़ता है, तो इसे अनफोल्ड करते हैं सो दैट हम लोग एजेस को देख सकें। तो ये जो एजेस है ऐसे बड़ा कर लेता हूँ, तो we have to select this, this, ठीक है, like this, and we can just add a cut, double click, unfold. Now you can see ये पैकेज के जैसा, डिब्बे जैसा ओपन हो चुका है। सेम हम लोगों को यहाँ पे भी कर लेना है, कॉर्नर्स को सिलेक्ट करके, and we can do a cut, you इसको डबल क्लिक करके unfold, like so. Same let's do it for all this pieces also. तो ये छोटे छोटे कुछ ट्रिक्स होते हैं और कुछ डिटेलिंग होती है जिसे हम लोगों को फॉलो करना पड़ता है ताकि हमारा अनरैपिंग प्रॉपर हो जाए। Let's add a cut, दोनों को सिलेक्ट कर सकते हैं एक साथ में और आप इसे अनफोल्ड आप कर दें। अब ये रोटेट हो रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं। नीचे आप यहाँ पे आ जाए अरेंज एंड लेआउट में, यहाँ पे आप इसे ओरिएंट करवा दें तो ये प्रॉपरली ओरिएंट हो जाएंगे, अपने एक्सिस में स्ट्रेट हो जाएंगे। Okay, you can see.
like this. Okay, straighten, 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 तो सारे स्ट्रेट हो जाएंगे। यहाँ पे ये हमारा भी पीस unwrap हो चुका है, ओपन हो चुका है, स्ट्रेट। एंड यहाँ पे हम लोग देखें तो अब ये हमारा जो शेप था, ये अगर हम लोग मूव करें तो you can see how the numbers are travelling, ये प्रॉपरली इस तरह से ट्रैवल कर रहे हैं, ठीक है। एंड ये भी पीसेस हमारे हो चुके हैं। तो सारे हम लोगों को जो लेटर्स है, नंबर्स है, ये अगर हम लोग स्मूथ करके देखें तो you can see how nicely it has been unwrapped, ठीक है। जो ऊपर का ये पोर्शन आ रहा है इसे हम लोगों को थोड़ा बहुत फिक्स करने की ज़रूरत पड़ेगी बिकॉज ये इसके साथ का हिस्सा है, ठीक है। So you can cut that also and you can attach them. तो इसे अब हम लोगों को क्या करना है, फ्लैटन करना है। So simply just select this UVs और फेसेस, और आप यहाँ से आके इसे बोल दें planar mapping. You can just go and apply a planar, and ये आप देख सकते हैं इस तरह से unwrap हो गया। इसे भी सिलेक्ट कर लें एंड प्लेनर मैपिंग। तो now you can see all this pieces are also unwrap. अगर आप इसे एक कंटिन्यूटी में लेके जाना चाहते हैं तो आपको उसे इसके साथ में अटैच करना होगा इनके साथ में, ताकि वो एक फ्लो में नीचे की तरफ चले जाएं, ठीक है। So that also you can do. तो इसके लिए आपको इन सबको पीसेस को सेपरेट करना होगा एंड देन सेपरेट करके आप उसे अटैच कर सकते हैं नीचे के साइड में। But I will not do it because इनसे नीचे के पोर्शन से तो इतना ज़्यादा ये कैमरा में इनकी विजिबिलिटी नहीं होगी। So we practically don't need that thing. तो अब हम लोग इसे क्या करेंगे, पोजीशन कर लेंगे अपने ग्रिड के अंदर, ठीक है। तो हमारा ग्रिड ऑन कर लेते हैं यहाँ पे ऐसे। तो ये सब हमारे यूडीएम के बाहर चले गए, यानी कि हमारी टेक्सचर सेट के बाहर है। तो let's place them. I just place them in another texture set. Second number पे मैं इसे सेट करता हूँ क्योंकि नंबर वन पे हम लोगों ने zero one zero one zero one zero one पे हम लोगों ने ऑलरेडी हमारा हेड सेट किया हुआ है। इन्हें हम लोग लेके आते हैं और इसे भी हम लोग यहाँ पे सेट कर लेंगे like this and like so. Okay, तो ये हो चुका है हमारा ब्लेड, यानी कि जो हमारा मेटल पीस है वो unwrap, and we can see the UVs how they look like. Square है सारे के सारे, ठीक है। अब यहाँ पे रिपीटेशन यहाँ पे ख़राब हो रहा है, रीज़न क्या है मैंने बताया था आपको, यहाँ पे एक्स्ट्रा एज आपको डालना पड़ेगा। ज्योमेट्री थोड़ा सा लो क्वालिटी है और हम लोग स्मूथिंग करके देख रहे हैं, तो यहाँ पे ये थोड़ा सा सीम के टाइम पे प्रॉब्लम आएगा, ठीक है। But that is not a big issue, उससे हम लोग एजेस ऐड करके रिजॉल्व कर सकते हैं। Okay, like this. सो यहाँ पे हमारे एक्स का हेड और ये हैंडल हो चुका है कंप्लीटली unwrap, ठीक है। दोनों चीज़ें हमारी unwrap हो चुकी हैं लाइक दिस। ऑलराइट गाइस, तो आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आई रहेगी, इंटरेस्टिंग लगी रहेगी। वीडियो पसंद आई है, इंटरेस्टिंग लगी है तो प्रैक्टिस करें। प्रैक्टिस करने के साथ साथ में वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके अपने फीडबैक ज़रूर दें, ठीक है। एंड गाइज जो लोग चैनल पे पहली बार आ रहे हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड बेल आइकन को दबा के नोटिफिकेशंस को ऑन करते जाएं। ऑलराइट, तो यहाँ तक आप लोग प्रैक्टिस कर लें इस चीज़ को। नेक्स्ट क्लास में हम लोग इन हैंडल्स को unwrap करेंगे और देखेंगे कि कैसे इन दो पीसेस को हम लोग unwrap कर सकते हैं। एंड देन उसके बाद में हम लोग इनको देखेंगे, ये थोड़े से ट्रिकी होंगे, और जो बाकी हमारे छोटे मोटे पीसेज हैं उन्हें भी हम लोग unwrap करके देखेंगे। ओके, सो आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए keep watching and keep learning.